नमस्कार दोस्तों, Knowledge Hub चैनल में आप सभी का स्वागत है। Let's learn together. आज का हमारा टॉपिक है infrared technology and its uses in civil engineering. तो इसके लिए हमने आज एक एक्सपर्ट को अपने चैनल पे बुलाया है। वो हम लोगों को डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे कि infrared technology का इम्पोर्टेंस क्या है और उसका civil engineering में क्या क्या यूजेस है। तो ये हमारे एक्सपर्ट है Shri Pankaj Ingale sir. He is a BE civil engineer and और इन्होंने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के कई सारे कोर्सेज भी किए हैं और इंडोलॉजी भी किया है। इसके साथ ही ये thermography स्पेशलिस्ट भी है। तो आइए इनसे हम डिटेल में जानेंगे infrared technology के डिटेल्स। तो दोस्तों आइए आज जानते हैं हम infrared technology का civil engineering में क्या क्या यूजेस है। आज के हमारे गेस्ट है श्री पंकज इंगले सर। तो सर हमको डिटेल में बताएंगे। चलिए sir, what is infrared technology?
Basically her मतलब नेचर में हर फ्रीक्वेंसी पे एक लाइट, हर अलग अलग फ्रीक्वेंसी है, कोई विजिबल है कोई इनविजिबल है, कलर्स है डिफरेंट डिफरेंट, जैसे रेनबो में हमें दिखाई देते हैं 7 कलर।
Okay
इसका बेसिकली एक्सीडेंटली हर चीज़ का मतलब ट्रेस हो जाती है।
okay
तो विलियम हर्शल जिन्होंने यूरेनस को ढूंढा था, scientist astronomer, तो एक बार वो ऐसे ही खेल रहे थे प्रिज्म के साथ कि 7 colour उसमें से आ रहे थे सनलाइट लेके, उसके साथ खेल रहे थे और उनको ऐसे ही आइडिया आ गया कि चलो हर जो कलर है उसका टेम्परेचर कितना है वो देखेंगे हम, टाइम ऐसे जस्ट टाइम पास।
okay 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 कितना है? Okay okay
तो उन्होंने एक एक कलर में थर्मामीटर रखना चालू कर दिया और रिकॉर्डिंग मतलब कितना टेम्परेचर आ रहा है वो रिकॉर्ड कर रहे थे।
okay okay
red band के बाद कोई बैंड नहीं था, मतलब कोई भी कलर नहीं था, फिर भी मतलब जस्ट उन्होंने शिफ्ट करके रख दिया और वो खुद का काम करना चालू कर दिया, ऐसे writing waiting.
okay
तो थोड़ी देर के बाद उनको पता चला कि सबसे ज़्यादा टेम्परेचर वहाँ पे वो दिखा रहा है कि जो क्लाइमेट में भी नहीं है, और ये 7 बैंड में भी कल वो टेम्परेचर नहीं है।
okay अच्छा, नहीं नहीं लिखा। ओके,
तो उन्हें लगा शायद थर्मामीटर में कुछ गलती होगी, ऐसे कुछ एरर रहेगा। तो उन्होंने ये पीरियोडिकली किया कि हर वक्त प्रिज्म रखने का और थर्मामीटर ऐसे ऐसे मतलब चेक करने का।
अच्छा,
बाद में उनकी जो बहन थी कैरोलाइन हर्शल, वो भी एस्ट्रोनॉमर थी, तो उसको उन्होंने बुला के दिखाया कि ऐसे कुछ हो रहा है, तो आप भी मतलब तुम ही करके देखो।
ओके, अच्छा,
<laughs> तो उन्होंने भी हर प्रिज्म बदला, क्योंकि ये अलग ही चीज़ थी कि क्लाइमेट में भी इतना टेम्परेचर नहीं है मगर वो टेम्परेचर वहाँ पे दिखा रहा है।
ओके okay
तो वो बैंड उन्होंने डिफाइन किया और उसको नाम दे दिया infrared.
okay
तो एक वो बैंड है जो हमें जो आंखों से नहीं दिखाई देता वो infrared को दिखाई देता है बेसिकली, यानी totally based on Emissitivity.
Emissitivity क्या है एक्चुअली?
हाँ, तो हर लिविंग और नॉन लिविंग जितने भी चीज़ें हैं इस दुनिया में, मतलब पेड़ भी आ गया, आदमी, पत्थर, सब कुछ जो कुछ है, तो हर एक में एक कैपेसिटी रहती है टू स्टोर the heat.
Okay okay,
तो बेसिकली Emissitivity उसी को डिफाइन किया जाता है कि कितना हीट वो स्टोर कर सकता है।
store कर सकते।
जैसे हमारे नानी के ज़माने में कोई बर्तन होते थे, मराठी में उसको पितली बर्तन ऐसे सब बोलते हैं, तो आजकल स्टेनलेस स्टील के रहते हैं सब कुछ।
ओके, पितली बर्तन, यस यस, स्टील
तो कैसे होता था कि नानी के ज़माने के जो बर्तन थे वो मतलब गर्म होने में भी टाइम लेते थे और कूलिंग को भी टाइम लगता था।
कूलिंग का टाइम,
और आजकल के जो बर्तन है स्टेनलेस स्टील, जो इमीडिएट गर्म हो जाते हैं और ठंडा भी इमीडिएट हो जाते हैं।
हाँ, इमीडिएट। Okay
It's called a specific heat conductivity of that material.
okay okay,
Infrared check करता है कि हर लिविंग और नॉन लिविंग जो थिंग्स है वो कितना स्टोर कर रहा है हीट, और उसी का हम एडवांटेज लेते हैं फॉर the detection.
हाँ, ओके ओके, लेते हैं, अच्छा,
कुछ भी हमें काम करना है, ये अंडर आता है NDT, means non destructive testing.
हाँ, non destructive test, okay, yes yes, नहीं होता, हाँ,
इसमें तोड़फोड़ बिल्कुल नहीं होती है, कुछ भी नहीं। जैसे सिर्फ किसी को टेम्परेचर है तो हम थर्मामीटर लगाते हैं, और ऑपरेशन मतलब बायोप्सी करना है, वो ऑपरेशन मतलब वो डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग हो गया, और थर्मामीटर लगाना वो Non destructive testing हो गया, या विदाउट डैमेजिंग।
ओके, डिस्ट्रक्टिव हो गया, non destructive without damaging structure,
इवन आदमी के लिए जैसे सोनोग्राफी बोलते हैं, वही मैकेनिकल इस लाइन में अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग बोलते हैं, उससे सेम सेम।
sonography.
तो सेम ये अंदर आता है NDT, non destructive testing के अंदर आता है ये सबसे।
ओ,
और इस्तेमाल किसी भी चीज़ पे आप कर सकते हैं, लिविंग नॉन लिविंग।
तो ये infrared का अपना सिविल इंजीनियरिंग में क्या क्या यूजेस?
हाँ, तो हमारे सिविल इंजीनियरिंग में अभी मतलब इंडिया के हम बात करेंगे तो मैक्सिमम मटेरियल जो इस्तेमाल होता है वो concrete, reinforcement steel, bricks और ब्लॉक और मतलब सीमेंट आ गया।
Concrete, yes, okay,
तो इसका हर एक का स्पेसिफिक हीट कंडक्टिविटी अलग अलग है और कूलिंग रेशियो अलग अलग है।
अलग है, यस,
अगर हमें दो चीज़ का ज्ञान हो, एक first law is Planck's constant जिसको बोलते हैं ब्लैक body, हाँ वो एक, और दूसरी चीज़ है न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग।
हाँ, Planck's कांस्टेंट, यस,
ये अगर दो लॉ हमें अच्छी तरह से पता हो तो हम किसी भी चीज़ का एनालिसिस सिविल लाइन में कर सकते हैं, इंक्लूडिंग एसी डक्टिंग, सब कुछ, इलेक्ट्रिफिकेशन का और पूरे कंक्रीट का एनालिसिस हम कर सकते हैं, even the corrosion inside the concrete.
ओके, कर सकते, ओ कर सकते हैं। तो ये स्ट्रक्चरल ऑडिट जैसा है कि थोड़ा अलग है?
बहुत नहीं, स्ट्रक्चरल ऑडिट है मगर इसका एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि क्या होता है कि हर एक को लिमिटेशन है।
एक्यूरेसी ज़्यादा है।
अगर आप अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग करेंगे किसी कंक्रीट का तो वो सिर्फ उसी पॉइंट का आपको रिपोर्ट देता है जहाँ पे आपने टच किया हुआ है, बराबर है, बाकी का पूरा का नहीं देता।
बराबर,
अगर एक कॉलम पे मैंने 5 पॉइंट पकड़ लिए
ओके, हाँ,
तो वो सिर्फ 5 पॉइंट का ही देता है, उसी पॉइंट का देता है। इसका मतलब ऐसा नहीं है वो कॉलम बहुत अच्छा है, क्योंकि इसके बीच में, इस 5 पॉइंट के बीच में कोई बहुत ही क्रिटिकल भी कंडीशन हो सकती है उसकी, जैसे इंटरनल क्रैक्स, वॉइड्स, porosity, जो पूरे स्ट्रक्चर को मतलब गिरा सकती है।
अच्छा, ओके, हाँ,
infrared में कैसे है कि इन सिंगल शॉट आप वो पूरा कॉलम का एनालिसिस कर सकते हैं 100%।
ओ,
मतलब आपने अगर पूछा तो एरिया कवरेज कितना होता है infrared में, तो 100%। अल्ट्रासोनिक में कितना, तो जहाँ पर आप सिर्फ टच करते हैं उसी एरिया का आपको रिकॉर्ड मिल जाता है।
उतना ही।
ये बहुत बड़ा डिफरेंस है।
और इसमें एक्यूरेसी कितना है जैसे?
एक्यूरेसी ऑलमोस्ट 99% एक्यूरेसी हो जाता है। It depends on the operator, knowledge of operator and the qualification of operator, और सबसे उससे भी उसने ट्रेनिंग कहाँ पे ली है, तो ये सभी चीज़ें।
99%। ओके, और वो कौन सा मशीनरी या फिर कौन सा कैमरास?
हाँ, ये तो सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि क्या है, the range of that machinery, अभी चाइनीज भी मिलते हैं, <clears throat> मगर हम जो इस्तेमाल करते हैं वो सब फ्लेयर के हैं, FLIR flare.
FLIR, okay,
तो कैसे है कि सेम मोबाइल में मेगापिक्सल रहता है, सेम उसमें भी मेगापिक्सल, और सेंसिटिविटी कितना है, रेंज कितना है, जैसे -50 to 300, -50 to 600। आप जैसे खरीदेंगे <clears throat> उसके ऊपर उसकी मतलब मेगापिक्सल और सेंसिटिविटी कितना है उसके ऊपर एक्यूरेसी ये हो जाती है।
ओके, वो मतलब पूरा स्ट्रक्चर को स्कैन करते हैं वो।
हाँ, नहीं, आप एनालिसिस में क्या हो जाता है कि कोई एकदम सिंपल मशीन आपने इस्तेमाल किया तो उसका रिजोल्यूशन पहले तो बहुत ख़राब हो जाता है।
बराबर,
दूसरे है कि वो जो पिक्सल जो है, जो ज़्यादा जितना डेंसिटी में रहे पिक्सल उस मतलब चिप पे, तो वो आपको एक्यूरेसी ज़्यादा देती है। और सबसे इम्पोर्टेंट सेंसिटिविटी, कि वो कितना सेंस कर सकता है, मतलब -50 to 300 अगर हमने देखा तो मतलब हम देखेंगे ये जो पूरा आइस फैक्ट्री जो रहती है, मतलब क्या वाडीलाल, ये जो उनका जो स्टोरेज जो रहता है वो -20 यहाँ तक जाता है।
ओके, सेंसिटिव, हाँ, ओके, हाँ, बराबर, ओके,
मगर जो मीट रहता है जहाँ पे मैफको या यहाँ पे जहाँ पे मास स्टोरेज होता है, तो वहाँ पे मिनिमम -35 तक रखता है उनको, मगर उससे भी नीचे हमें टेम्परेचर चाहिए कि जैसे लद्दाख में चले गए -50 50, तो आपको जितना बड़ा रेंज मिले उतना ज़्यादा एक्यूरेसी की तरफ आप जा सकते हैं।
मास, ओके, हाँ हाँ, ओके,
और सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि इसका रेंज तो बहुत क्लास है, मतलब डिस्टेंस, मगर जितना आप नज़दीक जाना चालू करेंगे, फील्ड ऑफ व्यू जिसको बोलते हैं, तो तीन तरह के लेंस इसमें इस्तेमाल होते हैं।
हाँ,
इलेक्ट्रिकल ऑडिट करना है तो 14 डिग्रीज का करते हैं, सिविल ये सब ऐसे ऐसे जो है तो 24 डिग्री ओके, और उससे भी ज़्यादा डैम का करना है आपको, ड्रोन सर्वे हो तो उससे ज़्यादा मतलब आपको ज़्यादा विड्थ का ये लेना चाहिए।
14 degrees, okay, okay, drone survey, okay,
और जितना डिस्टेंस आप रखेंगे तो फील्ड ऑफ व्यू मतलब चेंज हो जाएगा, और जितना आप नज़दीक जाएंगे उतना एक्यूरेसी आपका बढ़ता जाएगा।
तो इसमें अभी घर में या फिर डैम में या फिर कोई भी स्ट्रक्चर में अगर कहीं वाटर लीकेज है तो उसको हम डिटेक्ट कर सकते हैं।
100% 100%, क्योंकि क्या है कॉन्क्रीट मेन क्या है वाटर लीकेज के लिए सबसे जो डिजीज जिसको बोलते हैं कैंसर, कॉन्क्रीट का कैंसर कौन सा है कि उसमें जो स्ट्रेसेस डेवलप हो जाते हैं तो उसके बाद उसमें हेयर क्रैक्स, बड़े भी क्रैक्स, main क्या है water cement ratio.
हाँ, कैंसर। ओके okay, Yes.
Okay, अगर वही हमारे यहाँ पे कुछ नहीं होता है ठीक है छोड़ दीजिए।
हाँ,
उसके बाद क्यूरिंग, वो तो आजकल तो छोड़ ही दीजिए। <laughs> तो ज़्यादा जितने स्ट्रेसेस इसमें तैयार हो जाते हैं उतना ज़्यादा क्रैक्स डेवलप हो जाते हैं, और मिलियंस ऑफ क्रैक्स जब एक जगह पे हो जाते हैं तो उसको पोरोसिटी डिफाइन किया जाता है। वही पानी देना चालू कर देता है, पानी आना चालू होता है।
अच्छा, वहीं से पानी लीकेज चालू होता है।
जैसे फ्लोरिंग है टॉयलेट का, तो <clears throat> water proofing का अच्छा बनाते हैं, ठीक है चलिए, मगर उसके बाद जो टाइल बिठाते हैं उसके नीचे का जो बेड है वो अगर अच्छी तरह से नहीं होगा तो वो क्या करेगा, उसको ऊपर से जो पानी आएगा वो बेड मतलब पहले वाटर प्रूफिंग को देना चालू करेगा, वो पूरा भर गया तो साइड में जिसको हमें वाटा बोलते हैं, या मेन क्या है कि जहाँ पे दरवाज़ा है वहाँ पे तो वाटा नहीं होता, तो उस एरिया से वो बाहर आना चालू हो जाता है, फ्लोरिंग के नीचे से दौड़ना चालू कर देता है।
ओके, हाँ, okay, base, yes yes yes, बराबर बराबर। अच्छा,
तो ये सब चीज़ें हम 100% डिटेक्ट कर सकते हैं ऑलमोस्ट।
डैम वगैरह इसमें भी?
हाँ, क्रैक, इंटरनल क्रैक मेन सबसे ये है कि इंटरनल क्रैक जो आपको नज़र नहीं आता है।
ओके,
जैसे आज तक मतलब मेरा ज़्यादा है, मैं ओल्ड टेम्पल्स के ऊपर ज़्यादा काम करता हूँ।
अच्छा, आपने मंदिर में भी बहुत सारे जगह किया है।
हाँ, बहुत सारे काम किए, क्योंकि ओल्ड टेम्पल में कैसे है कि हमें तो दिखता है हाँ टेम्पल तो बहुत अच्छा है, मगर क्या है कि एक दिन एकदम पेपर में आ जाता है कि वो गिर गया, ये दीवार गिर गई, वो दीवार गिर गई, ऐसे कुछ ना कुछ।
टेम्पल अच्छा है। ओके,
तो इसका मतलब क्या है कि वो क्रिटिकल स्टेज पे खड़ा रहता है कहीं कहीं एरिया में।
अच्छा, okay okay
अगर कोई भी सिंपल टेम्पल ले जाए तो 400 साल 500 साल पुराना है, तो ऐसे 500 साल में इतने अर्थक्वेक हो चुके हैं, कोई रिकॉर्डेड है, अनरिकॉर्डेड भी बहुत है, क्योंकि हर कोई रिकॉर्ड तब रखा नहीं जाता था इतना ज़्यादा कि सिर्फ हम मतलब जैसे धरतीकंप हो गया ऐसे वैसे इतना ही मुंह बोली चलती थी बातें, accurate date और सेंटर ढूंढना ये तो अभी अभी टेक्नोलॉजी आ गया।
okay okay, yes yes, yes yes, okay okay,
मतलब पुराने ज़माने में तो ये टेक्नोलॉजी नहीं था ना कि उसका सेंटर कहाँ पे है अर्थक्वेक का ये वो, तो ठीक है वो ऐसे बोलते थे कि वो क्या 2 साल पहले बहुत बड़ा भूकंप हुआ था ऐसे वैसे, मगर ये सब इम्पैक्ट उस टेम्पल पे होते रहते हैं जो इंटरनल रहते हैं, इंटरनल रहते हैं।
अच्छा, कहाँ पे है? अच्छा अच्छा, होते हैं। ओके, इंटरनल
और एक दिन ऐसे हो जाता है कि it's beyond limit, तो उसका लिमिट खत्म हो गया, तो उसी दिन उसका एक दीवार गिर जाता है।
control, हाँ, कंट्रोल के बाहर।
मगर ये एनालिसिस हम सिर्फ infrared से कर सकते हैं, स्टोन में हम अल्ट्रासोनिक नहीं, और मल्टीपल स्टोन हो जाते हैं ना वहाँ पे कि एक अंदर के बाजू से एक बाहर के बाजू से, ऐसे डबल स्टोन, और वो फिलिंग किया जाता है टेम्पल में।
अच्छा, हाँ हाँ,
तो ये सिर्फ एनालिसिस एज पर my ये कि infrared ही कर सकते हैं।
जहाँ मतलब पुराने मंदिर तो ज़्यादातर स्टोन या फिर पत्थर के ही बने हुए हैं, वहाँ तो आरसीसी तो है ही, तो उसी हिसाब से उसको भी हम कर सकते हैं।
या नहीं, बिल्कुल नहीं है। या
मतलब हम लोग उधर लीकेज कहाँ है वो डिटेक्ट करके सोर्स भी फाइंड आउट कर सकते हैं, कहाँ से हो रहा है।
हाँ, 100%, ऑलमोस्ट 100%। कहाँ से पानी आ रहा है वो सबसे इम्पोर्टेंट है। पानी आ रहा है वो नज़र से भी पता चलता है, इसको infrared की ज़रूरत ही नहीं है।
ओके ओके,
मगर कहाँ से आ रहा है, सोर्स कहाँ से है, तो सोर्स ढूंढना infrared काम अच्छी तरह से कर सकता है, एकदम
सोर्स मेन है उसका। ओके, और सोर्स ढूंढने के बाद या फिर जो भी रीज़न पता चल सकता है क्यों लीकेज हो रहा है, फिर हम जो भी रेमेडीज कर सकते हैं।
कर सकते हैं। मिलियंस मतलब बहुत सारे मेथड्स है, मेथड तो फाइनल कर सकते हैं ना कि इसी एरिया में सिर्फ हमें ट्रीटमेंट देना है।
अच्छा अच्छा,
तो आज मतलब कैसे हो जाता है कि मेसन आता है, वो 10 जगह पे ट्रीटमेंट देके चला जाता है, फिर से लीकेज वैसे ही रहता है मैक्सिमम टाइम।
चलो बराबर। Okay okay,
तो यहाँ इससे क्या हो जाता है कि मैं 100% बता सकता हूँ कि यार यहाँ पे सिर्फ ट्रीटमेंट दे दो, खत्म हो जाएगा
तो कैसे प्रॉपर ट्रीटमेंट है ना कि दोबारा लीकेज ना हो, तो इसके लिए कुछ ब्रीफ में एक दो तीन कुछ आइडिया है क्या?
ना। हाँ, जैसे इंजेक्शन, हम तो रेगुलरली इंजेक्शन इस्तेमाल करते हैं। पहले हम ग्रेविटी इंजेक्शन करते थे, उससे वो टिक्की बन जाती थी बहुत बड़ा, 1.25 इंच बाय 1.25 इंच।
ग्रेविटी इंजेक्शन, ओके,
तो लोग नाना बोलते थे क्योंकि बाथरूम में सभी वाइट फ्लोरिंग टाइलिंग है, बीच में टिक्की आ गया।
खराब है
तो आजकल कैसे 6 mm का ड्रिलिंग करके हम पूरा इंजेक्शन दे देते हैं या जॉइंट में देते हैं और प्रेशराइज्ड ये करके या ग्राउंडिंग कर देते हैं, तो पूरे
वो टाइल्स के जॉइंट में भी कर सकते हैं ना? प्रेशराइज ग्राउटिंग। अच्छा, तो उस पर प्रेशर कितना अप्लाई करते हैं कुछ, मतलब
केजी पे नहीं बता सकते क्योंकि क्या है वो हैंड ऑपरेटेड रहता है।
हैंड ऑपरेटर?
हाँ, पहले प्रेशर देते हैं, बाद में पूरा प्रेशर स्लरी पे आ जाता है।
Okay
It's not even the 1 kg, इतना भी नहीं है मतलब।
okay, पूरा वॉइड्स फिल अप होना चाहिए।
हाँ, बस खत्म, पता चलता है कि बाकी के जगह से आना चालू हो जाता है उसका।
तो मुझे एक चीज़ पूछना है, अभी पूरा हमने ट्रीटमेंट कर दिया, पूरा भर दिया, तो उसके बाद हम दोबारा infrared करके चेक कर सकते हैं कि इसमें कुछ लीकेज है कि नहीं, मतलब फाइंड आउट कर सकते हैं, मतलब क्रॉस चेक करने के लिए, मतलब प्रॉपर अपना ट्रीटमेंट हुआ है कि नहीं, वैसा भी करते हैं क्या आप?
हाँ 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 हाँ, 100% क्रॉस चेक कर सकते हैं। या ऐसे वैसे भी करते हैं हम लोग। इवन the जैसे बम्बई जैसे सिटीज़ है जो समुद्र के बाजू में खड़ी है, तो वहाँ पे बिल्डिंग तो अच्छी दिखाई देती है, मगर वो पूरा रीइंफोर्समेंट अंदर का पूरा रस्टिंग उसका हो जाता है और एक दिन एकदम न्यूज़ आ जाती है कि वो बिल्डिंग गिर गई।
ओके ओके, रस्टिंग बराबर। ओके ओके,
तो वो कैसे होता है? तो परसेंटेज ऑफ कोरोजन भी डिटेक्शन कर सकते हैं infrared से, बिना तोड़फोड़।
जाना पड़ता है।
बिना तोड़फोड़ है सबसे इम्पोर्टेंट है कि नहीं वो तोड़ा उसको ये किया।
ओ अच्छा,
infrared में benchmark is very important. कोई तो जैसे सिविल में हम लेवलिंग करते हैं, लेवल में कोई तो 0 0 फिक्स कर देते हैं, वैसे ब्लैक बॉडी हम उसको ब्लैक बॉडी को नहीं, ऐसे कुछ नहीं, कोई भी ब्लैक कलर के साथ आपको कैलिब्रेट करना है।
yes yes, चाहिए बराबर। ब्लैक बोर्ड यूज करते हैं, वो कौन सा मेटल रहता है ऐसा कुछ? क्या
दूसरा कोई पॉइंट मतलब क्या कि अगर ये येलो भी है उसके बाजू में, तो वो येलो को बताने का है कि तू भी ब्लैक ही है।
yes yes, ओके
मतलब ब्लैक पे लेना है पहले कैमरा, उसको मतलब उसका रेडिएशन कितना है वो चेक करना है, वो बाद में येलो पे लेके उसका Emissitivity एडजस्ट करके फिर से ब्लैक पे दोनों का इक्वल करना है, मतलब कैलिब्रेशन हो चुका है उस मशीन का।
okay, adjust करना। ओ
कोई तो ब्लैक कलर का चाहिए।
अच्छा,
क्योंकि बेंचमार्क है उसका।
तो अपने भारत में भी ये टेक्नोलॉजी बहुत जगह यूज हो रही है,
बहुत जगह पे इस्तेमाल हो रही है, बहुत जगह पे,
मुझे मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में या फिर मेट्रो सिटीज में, पुराने टेम्पल्स में भी होता होगा ना?
बहुत बहुत जगह पे, बहुत जगह पे। नहीं, पुराने टेम्पल में हमने अभी चालू किया हुआ और बहुत सारे टेम्पल में हमने किया है, एनालिसिस भी दे दिया उनको कि कहाँ पे ट्रीटमेंट करना है ज़रूरी है, क्योंकि ये दीवार दिखते तो अच्छी है मगर ये पूरा ख़राब हो चुकी है अंदर से, कभी भी गिर सकती है।
चलो किया, ओके, करना ज़रूरी है अंदर से। अच्छा, इसमें स्पेशली कौन से अच्छे कैमरास वगैरह से?
हाँ, इसमें बहुत सबसे अच्छा कैमरा है फ्लर, FLIR flare मेरे हिसाब से, बाद में फ्लूक, हाँ फ्लूक, बाद में टेस्टो, बाद में अभी कोई हाँ इंडियन भी आ चुके हैं, चाइनीज भी बहुत सारे हैं, मगर क्या है important क्या है कि उसका एक्यूरेसी आने के लिए हाँ ज़रूरी है।
FLR, okay ओके, जिसे आप यूज़ करते हैं अलग अलग company. Okay, accuracy important है।
जैसे it's not a comparison, पर कैसे कि जैसे आप मारुति चलाएंगे और मर्सिडीज बेंज चलाएंगे, वो जो है वही है ना,
Okay, यस यस यस, मतलब कैमरा क्वालिटी अच्छा होना है और रिजल्ट्स भी अच्छे होने हैं।
क्वालिटी अच्छा होना चाहिए तभी होंगे तभी। और इसका सॉफ्टवेयर मिलता है कंपनी की तरफ से, हमने खुद ने भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर बना के लिए हुए हैं कस्टम मेड, जो ज़्यादा एक्यूरेट आपको प्रेजेंटेशन देते हैं।
ओके, बनाए, ओके, ये मतलब पूरा स्कैनिंग वगैरह करते हैं, उसके बाद रिपोर्ट वगैरह बनाते हैं
हाँ, कलर पूरा रिपोर्ट, और जैसे water leak pipeline leakage detection है तो वाटर सप्लाई में, तो वहाँ पे हम डायरेक्ट मार्क भी करके देते हैं कि हाँ यहाँ पे है, क्योंकि रिपोर्ट से इम्पोर्टेंट ज़्यादा वो है कि जगह दिखाओ कहाँ से पानी आ रहा है, तो वहाँ पे भी देते हैं, रिपोर्ट में भी आ जाता है।
पाइपलाइन। ओके ओके, जगह, यस यस यस। अच्छा, तो फिर ये मशीन की वजह से डिटेक्शन बहुत इजी हो गया, मतलब कहाँ लीकेज है और सोर्स फाइंड आउट हो जाता है, और सोर्स फाइंड आउट होने की वजह से हम उसके ऊपर क्या एक्शन लेना है, फिर क्या रिमेडीज करना है, वो हम कर सकते हैं।
बहुत ईजी हो गया, बहुत ईजी।
तो सर ने हमको जस्ट बताया कि infrared technology का अपना जो भी यूजेस है, मेनली civil engineering में, वाटर लीकेज डिटेक्शन में, तो बहुत सारा अभी आजकल यूज़ हो रहा है, अपने भारत में भी बहुत सारा यूज़ हो रहा है। तो सर का मेरे चैनल पे आने के लिए मैं धन्यवाद देता हूँ और पूरा इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए मैं उनको फिर से एक बार धन्यवाद देता हूँ। Thank you. तो दोस्तों, आज हमने जाना कि infrared technology का civil engineering में क्या क्या इम्पोर्टेंस है और इसके क्या क्या यूजेस है। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसे लगा आप ज़रूर कमेंट कीजिए, और अगर पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साइड का बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे वीडियो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आपको वाटर लीकेज डिटेक्शन सर्विसेज की रिक्वायरमेंट है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइए, हम लोग आपको सर्विस प्रोवाइड करेंगे। धन्यवाद।